अगर आपकी मरदाना ताकत कमजोर है आपकी संभोग करने की टाइमिंग कम है आप ज़्यादा देर तक संभोग नहीं कर पाते अपनी पार्टनर को संतुष्ट नहीं कर पाते मात्र दो से तीन मिनट ही आप संभोग कर पाते हैं और आपका बीर ये निकल जाता है तो मात्र इसका एक खुराक सेवन कर लो लगातार छह से साथ घंटे ठोकाई करते रहोगे ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी जाड़ दोगे चीखे निकालेगी बीबी पूरी रात फिर भी नहीं आपके सरीर में कमजोरी आएगी नहीं थकान जिन लोगों का एक बार बीर्य जड़ने के बाद दोबारा लिंग खड़ा नहीं होता उनके लिंग में जोस आएगी ताकत आएगी एनरजी आएगी और आपका बीर्य गोंद से भी ज़्यादा गाड़ा हो जाएगा ठोक ठोक कर सरीर से पसीना निकलेगा लेकिन बीर्य नहीं जड़ेगा तो वेलकम दोस्तों आपका हमारे नए वीडियो में स्वागत है नामर्दी नपुन सकता हिजड़ापन दूर करने की सबसे फाइदे मंद औसधी अगर आपके सरीर में सुस्ती है एक बार संभोग करने के बाद आपके सरीर में सुस्ती आ जाती है ठकान आ जाती है दोबारा लिंग खड़ा ही नहीं होता लिंग में जोस की कमी है ताकत की कमी है मरदाना ताकत की कमी है बीबी को खुस करने की ताकत चाहिए तो वही ताकत इस आउसदी में भरी है मात्र इस आउसदी का अगर एक खुराख खाकर बीबी के साथ बिस्तर में चले जाते हो तो बीबी की टांगे उठा उठा कर ठोकोगे, चीर दोगे, फार दोगे, बीबी की गुफा खुस हो जाएगी बीबी तो चलिए फ्रेंड्स इस आउसदी के बारे में जाने, इससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले तो ध्यान से देख लो और पहचान लो इस अदभुत औसधी को इस अदभुत औसधी को आपने कहीं न कहीं जरूर देखा होगा यह जामुन है आप अच्छे तरीके से ध्यान से देख लो और पहचान लो यह पकी होई जामुन आपको लेनी है और इसके आपको ऊपर का छिलका निचोड कर आपको इसे निचोड कर रख लेना है यह बहुत ही ज़्यादा फाइदे मन्द होता है इसका रस दोस्तों इस जाम जामून का रस सुगर के पेसंट के लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मंद है इसके रस को निचोड कर किसी काच के बोतल में भरकर रख दें और सुगर के पेसंट वाले लोग एक एक धकन सेवन करें तो सबसे पहले आपको इसके बीजों को लेना है आपको इसके मरदाना ताकत बढ़ाने के लिए आपको इस जामन के बीजों को अच्छी तरीके से सुखा कर उपर की उसकी जो छिलका होता है उसे निकालें उसके बाद अंदर से उसके गीरी निकलेगी हरी कलर की गीरी निकलेगी इसके बीजों की हरी कलर की गीरी को निकाल कर उसे अच्छी तरीके से पीस कर उसका पाउडर तयार कर लें 100 ग्राम की मातरा में इस अदभुत जामन के बीजों की गीरी का पाउडर तयार करें अगर आपके आसपा से जामुन नहीं है तो जामुन के बीजों को आप बहुत ही आसानी से ले सकते हैं आयूरवेदी की श्टोर से, हकीम की दुकान से, बैदे की दुकान से आपको बहुत ही आसानी से मिल जाएगा आपको 100 ग्राम की मातरा में लें, अच्छी तरीके से पीस कर कूट कर इसका पाउडर तयार करके किसी काच के बरतन में भर कर रख दें और प्रति दिन एक शम्मच की मातरा में दूद में मिला कर सुबह दूद में मिला कर साम को एक एक शम्मच सेवन करें आपके सरीर में ताकत की कमी कभी भी नहीं होगी इनरजी बूस्टर का काम करता है यह आपके बीर्य को भी गोंद से भी ज़्यादा गाढ़ा करता है आपकी संभोग करने की टाइमिंग को यह बहुत ही ज़्यादा आसानी से बढ़ा देगा और आप अपनी बीबी की अच्छी तरीके से पूरी रात ठोकाई कर पाएंगे ठोक ठोक कर बीबी का सारा पानी जाड़ देंगे तो फ्रेंड्स अगर आपको यह चोटी सी जानकारी पसंद आई हो तो हमारे इस वीडियो को लाइक करे चैनल को आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को हिट कर दें ताकि अगली आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले मिलते हैं फ्रेंड्स एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ तब तक के लिए बाई बाई फ्रेंड